जय शनिदेव, जय श्री कृष्णा। मेरे प्यारे बच्चों, गुरु माँ रुक्मणी फिर से हाजिर है आपका साप्ताहिक राशिफल लेकर के, आपको बताने के लिए कि इस सप्ताह में आपके साथ क्या होने वाला है। 15 सितंबर से लेकर 23 सितंबर तक ये लागू होगा। तो जानते हैं क्या क्या आपके साथ होने वाला है, किन चीजों का सावधानियां रखनी है। So let's get started. ये राशिफल आपने अपनी जन्म कुंडली के हिसाब से जो राशि है उसके हिसाब से देखना है। वो नहीं मालूम है तो नाम राशि से भी देख सकते हैं। अगर आपको और भी मैसेजेस चाहिए तो आप एक से ज्यादा भी वीडियो देख सकते हैं, यानी कि आप अपनी लगन के हिसाब से और अपनी राशि के हिसाब से दोनों ही देखेंगे तो कोई ना कोई मैसेज आपके लिए जरूर होगा। अभी कल ही हमारी टीम बता रही थी कि गुरुमा काफी सारे मैसेजेस हैं जहां वो कहते हैं कि 98% हमसे मैच करता है, 99% मैच करता है। तो अरे भैया 2% 1% तो किसी और के लिए भी छोड़ दो, उनके लिए भी कोई ना कोई मैसेज इसी राशिफल में है। तो जो आपसे आपकी लाइफ पे मेल खा रहा है उसको रखिए, जो नहीं खा रहा उसको जाने दीजिए। राशि वालों चलिए जानते हैं ये हफ्ता आपके लिए क्या लेकर के आएगा। अगर अभी आपके साथ ऐसा हुआ है कि कुछ सामान आपका खो गया है या आपका कोई रिश्ता जो है वो टूट गया है या कुछ आपसे लूज हो रहा है, कुछ छूट रहा है या कुछ आपने खो दिया है, तो इस हफ्ते में उसकी प्राप्ति वापस से आपको हो सकती है। अचानक से वो चीज़ आपको मिल सकती है, या आप जो सोच रहे थे कि बिल्कुल ही चीज़ें हाथ से निकल गई हैं तो वो वापस ठीक हो सकती हैं। तो काफ़ी सारे लोगों के लिए कुछ खो के पाने का ये समय है, उसका भरपूर लाभ उठाइए। अगर कुछ भी ऐसा है बहुत समय से ढूंढ रहे थे, मिल नहीं रहा था, तो इस हफ्ते में ढूंढना जरूर आपको मिल जाएगा। वर्क प्लेस की बात करते हैं तो वर्क प्लेस पे मुझे ऐसा लग रहा है जैसे कोई व्यक्ति या तो कोई नया ऑफर आपको आ सकता है या आपके मन में ही ऐसी भावना आ सकती है कि इससे बेहतर तो मैं कोई और जॉब कर लूं या इससे बेहतर मैं कुछ और काम कर लूं। तो वहां थोड़ी सी जॉब पे निराशा होने की वजह से या दूसरा कोई व्यक्ति ऐसा लग रहा है जैसे कोई फ्रेंड है आपका, या मतलब फ्रेंड नहीं है एग्जैक्टली, फ्रेंड से थोड़ा कम है, आपका नोन पर्सन है, वो आपको कुछ ऐसी बातें बता रहा है कि मुझे तो इतनी सैलरी मिलती है, मुझे तो इतना अच्छा मिलता है, हमारा ऑफिस ऐसा है, हमारा ऑफिस वैसा है, जिसकी वजह से आप ये सोच रहे हो कि इससे अच्छा तो हम चेंज कर लेते, हम यहाँ टाइम वेस्ट कर रहे हैं, ये जॉब अच्छा नहीं है। तो वो थोड़ा सा आपको उन चीज़ों पर थामने की, लगाम लगाने की ज़रूरत है, क्योंकि वो जो इंसान है वो आपको पूरा सच नहीं बता रहा है। तो आप इस जगह जहां पर हैं, जिस जॉब पे हैं, बहुत लोगों से बेटर हैं, तो वहीं पर अच्छा परफॉर्मेंस देने की कोशिश कीजिए। फिलहाल अभी जॉब चेंज का सोचिए भी मत, चाहे आपको कितना भी अच्छा ऑफर आ जाए, क्योंकि वो ऑफर आपके लिए उचित नहीं होगा।
साथ ही अगर आपको किसी तरीके से प्रमोशन का ऑफर मिलता है अपने ही ऑफिस में तो उसको भी आपको बहुत सोच समझ के लेना होगा, क्योंकि आपको बहुत ज़्यादा काम कराया जाएगा। कोई नई रिस्पॉन्सिबिलिटी या नया प्रोजेक्ट आपको दिया जा रहा है तो उस पर भी बड़ा ध्यान देना है, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको किसी बोझ को दिया जा रहा है, आपको थोड़ा सा आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज आपकी जॉब पे बढ़ सकती हैं, तो उसको इतनी आसानी से हाँ मत करना जब तक कि आप फ्री नहीं हैं, उस जिम्मेदारी को उठाने के योग्य नहीं है। बात करते हैं हम आपके बिजनेस की, तो बिजनेस में काफ़ी सारे लोग इस समय आपके बिजनेस से आकर्षित होते हुए या आप किसी ऐसी कम्युनिटी को ज्वाइन करते हुए दिखाई दे रहे हैं या काफ़ी सारे और बिजनेसमैन से मिलते हुए दिखाई दे रहे हैं या किसी ऐसी जगह पे जा रहे हैं जहां आप ही के जैसे बहुत सारे बिजनेसमैन आपको मिल रहे हैं, या ऐसी किसी शादी पार्टी में या ऐसे कहीं जाना हो सकता है आपका जहां बहुत सारे ना आप ही की तरह के लोग आपको मिलेंगे, जिसकी वजह से आपका विजन ब्रॉड होगा, आपको कुछ अच्छी बातें सुनने को मिलेंगी, कुछ अच्छे डेटा आपको सुनने को मिलेंगे, कुछ बड़े-बड़े नंबर्स करोड़ों के आपको सुनने के मिलेंगे, जिसकी वजह से आप काफ़ी इंस्पायर्ड होने वाले हो कि हमें भी अपने बिजनेस को उस लेवल पे लेके जाना है, हमें भी अपने बिजनेस को इतना अच्छा करना है। तो ऐसा कुछ आपके लिए दिखाई दे रहा है। तो इस समय बिजनेस में जो है बढ़ोतरी तो डेफिनेटली है, लेकिन मेल जोल ज़्यादा है। तो अगर आप कोई पुराने कस्टमर्स जो हैं वो आपसे टूट गए थे तो उनसे मेल जोल बढ़ाइए। अगर आप कोई इस समय में कोई ऑफर डिस्काउंट भी स्टार्ट कर सकते हैं जिसकी वजह से आपके पुराने कस्टमर्स लौट के आएँ, या आप कोई ना कोई ऐसी चीज़ कर सकते हैं जिससे बहुत सारे लोग आपकी तरफ आकर्षित हो, कोई स्कीम हो, कोई ऑफर हो, आ, कुछ लोगों को इनवाइट भेजना हो या कुछ लोगों को मैसेज करना हो या किसी भी तरीके का नया मार्केटिंग आप स्टार्ट कर सकते हैं, उसमें आपको बहुत हेल्प मिलेगा आपके बिजनेस को ग्रोथ देने में। हमारा राशिफल यूट्यूब के अन्य राशिफल की तरह नहीं है, इससे बहुत सारे लोगों का जीवन परिवर्तित हो रहा है। चलो ऐसे ही कुछ लोगों की कहानी सुनते हैं, फिर आगे का राशिफल देखेंगे।
क्या सच में गुरु माँ का राशिफल सच होता है? आइए कुछ कमेंट सुनते हैं। गुरु माँ, मेरा राशिफल हंड्रेड परसेंट मैच होता है। आपकी बातें कुछ ना कुछ लाइफ से जुड़ी हुई होती है। गुरु माँ, आपकी बातें सच हुई। गुरु माँ प्रणाम, आप बिल्कुल सही बताते हैं। गुरु माँ प्रणाम, राशिफल हंड्रेड परसेंट सत्य होता है। हंड्रेड परसेंट सही बता रहे हैं गुरु माँ आप। गुरु माँ नाइन्टी परसेंट बातें आज दिख रहा है। सौ परसेंट सच होती है जो गुरु माँ कहती है। गुरु माँ आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने जो राशिफल में बताया था वही हुआ मेरे साथ। गुरु माँ मेरे साथ भी ऐसा ही होता है जो आप बोलते हैं।
और इस समय में आपके मन में काफ़ी इच्छाएं होंगी अपने बिजनेस को नंबर्स को बढ़ाने में, मतलब ग्रोथ देने में। काफ़ी लोग मुझे इंटरेस्टेड लग रहे हैं कि हमें भी करोड़ों रुपए कमाने हैं, हमें भी स्टार्टअप शुरू करना है, अपने स्टार्टअप को बहुत लंबा लेके जाना है, अपने बिजनेस के साथ एक और बिजनेस डालना है, ऐसी कुछ भावनाएं आपके साथ आ सकती हैं। मनी की बात करें तो मनी जो है वो इस समय में आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा मिलता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। पैसा जो है आपकी सेविंग्स में बस ऐसे ही पड़ा है, थोड़ा सा वेस्ट हो रहा है। वहाँ मुझे लगता है आपको थोड़ी फाइनेंशियली प्लानिंग करने की ज़रूरत है, फाइनेंशियली उस बारे में सोचने की ज़रूरत है कि और कहाँ इसको इन्वेस्ट कर सकते हैं या हम इसके साथ अगर कुछ और कर सकते हैं या अपने बिजनेस में डाल सकते हैं, कुछ उस, वो उस तरह की चीज़ें मुझे ऐसा लग रही है आपको करनी चाहिए। बाकी इन्वेस्टमेंट पर्पज से अभी ये हफ्ता बहुत अच्छा नहीं है।
ये हफ्ता आपकी रिसर्च वर्क के लिए बहुत अच्छा है, यहाँ पर हम इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, ये ये ऑप्शंस इन्वेस्टमेंट के हो सकते हैं। प्रॉपर्टी रिलेटेड कुछ लोगों के लिए बात करें तो प्रॉपर्टी में किसी तरीके की, जैसे आपके पड़ोसी में अगर कोई लेडीज है वो कुछ प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती हैं। अगर आप प्रॉपर्टी चेंज करना चाहते हैं, खरीदना चाहते हैं या बेचना चाहते हैं, आ, कुछ ओल्ड लेडी है या कुछ थोड़ी मतलब मेच्योर लेडीज हैं, उनकी वजह से वो डील जो है वो आपकी टूट सकती है, तो वहाँ से आपको चोरी छुपे थोड़ा ये काम करना होगा। लव एंड रिलेशनशिप की बात करें तो उसके अंदर थोड़ा सा हॉट एंड कोल्ड रह सकता है, यानी कि हफ्ते में थोड़ा बात किए, थोड़ा एक दूसरे को अवॉइड किए, थोड़ा ब्लॉक कर दिए, थोड़ा लड़े, फिर से नॉर्मल हो गए, तो ऐसी चीज़ें दिखाई दे रही हैं। मतलब थोड़ा पार्टनर जो है वो मूडी होते दिखाई दे रहे हैं, जिसकी वजह से आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी। कुछ लोगों के पार्टनर जो है उन्हें अचानक से ब्लॉक भी कर सकते हैं, फिर अनब्लॉक भी कर सकते हैं, तो दोनों ही चीज़ें इस हफ्ते में हो सकती हैं। फैमिली लाइफ की अगर बात करें तो फैमिली में अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो आपको काफ़ी ख्याल रखने की ज़रूरत है अपने बच्चे की, एक तो उस चीज़ का ध्यान रखिएगा। दूसरा, आ, कुछ लोगों को अपने पूर्वजों के सपने इस समय में बहुत ज़्यादा आ सकते हैं। सफ़ेद ड्रेस में पहने हुए लोग, पूर्वज आपको दिखाई दे रहे हैं, वो आपको ब्लेसिंग्स देने ही आ रहे हैं, लेकिन आपको काफ़ी ज़्यादा उनके सपने आते हुए दिखाई दे रहे हैं, उससे डरिएगा मत। अदरवाइज फैमिली लाइफ में देखें तो आ, मदर के ऊपर थोड़ा खर्चा होते हुए मुझे दिखाई दे रहा है कि आपकी मदर पे आपका बहुत खर्चा हो रहा है, शायद हॉस्पिटल भी आपको जाना पड़ सकता है। मदर या फिर मदर की मदर, उनके साथ थोड़ा सा इशू हो सकता है, उसका ख्याल रखिएगा। आपके हेल्थ की बात करें तो हेल्थ आपकी बहुत अच्छी रहेगी। अगर किसी को बाय the way अपना हार्ट में प्रॉब्लम है तो वहां थोड़ा पेन आपको हो सकता है, या ऐसा लग सकता है जैसे थोड़ा सा भारीपन हो रहा है। अदरवाइज हेल्थ आपकी इस हफ्ते में जो है वो अच्छी ही बनी रहेगी। थोड़ा सा पैरों में दर्द होगा लेकिन वो आप संभाल लोगे, कोई ऐसे बिग इशू की बात नहीं है। स्टूडेंट्स की बात करें तो स्टूडेंट्स जो है भैया वो अपने सजने संवरने में टाइम वेस्ट इस समय में करेंगे। पढ़ाई करते हुए आप मुझे नहीं दिख रहे हो, आप या तो किसी और को सजते संवरते देख रहे हो या खुद ही उन चीज़ों पर ध्यान रख रहे हो, ग्रूमिंग ज़्यादा कर रहे हैं, अपने स्टाइल को चेंज करते हुए स्टूडेंट्स दिखाई दे रहे हैं, तो उन चीज़ों में आप थोड़ा बिगड़ते हुए दिखाई दे रहे हो। इसकी वजह से टाइम काफ़ी वेस्ट हो रहा है। तो मुझे लगता है इस हफ्ते में थोड़ा मिनिमल रहने की ज़रूरत है। अपना नहाए, फटाफट से नहाए और अपना तेल डाला, कंघी करिए और बैठ जाओ पढ़ने के लिए, तभी आपका ये जो हफ्ता है एजुकेशन के पर्पज से अच्छा हो पाएगा। आप सभी का ये हफ्ता बहुत सुखद जाए, भगवान जी आप पर कृपा करते रहें, ऐसा मैं आपको आशीर्वाद दे रही हूँ। जय शनिदेव, जय श्री कृष्णा।